ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं मेश रासी वालू भगवान शनिदेव के असिर्वास से 21 जनवरी से 30 जनवरी यानिकिन 10 दिनों में करियर, पैसा, वेवशाय और बहुत कुछ आपको बता दें भगवान शनीदेव के असिरवास से 21 जनवरी से 30 जनवरी यानिक इन 10 दिनों में बन रहे शनी के सस्योग में आपकी किस्मत चमक जाएगी जा दोस्तों इन 10 दिनों में 5 सुब कार्रे आपके लिए होकर ही रहेंगे आपको बता दें आपकी किसमत इन दस दिनों में चमकने वाली हैं भगवान शनिदेव आपकी राशी वालों के उपर इन दस दिनों में सबसे अधिक महरबान रहने वाले हैं भगवान शनिदेव इन दस दिनों में प्रसन मुद्रा में रहने वाले हैं जिससे कि यह समय आपक भगवान शनिदेव के असिर्वास से प्राप्ति होने वारी हैं जिससे आपका भाग्य ही बदल जाएगा जा दोस्तों भी बड़ी खुशकबरिया कौनकोंसी हैं इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंतर तक अवश्य बने रहें और अंतर तक इस वीडियो को आ आप पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें क्योंकि यह वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुती महत्पण शापित होगी क्योंकि इस वीडियो में आपके 21 जनवरी से 30 जनवरी यानि कि इन 10 दिनों के संपून और शटीक रासी फल्क के बारे म बताने वाले हैं दोस्तों वीडियो का कि शुरू करें सबसे पहला है रिक्वेस्स करते हैं भगवान शनीदेव के सच्चे वक्ति यस वीडियो के इक लाइक अभी करें और कमेंट स्वोक्ष में जैयर शनीदेव अवश्य लिकें जिससे भगवान शनीदेव का हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान शनीदेव के असिरवा से आपके लिए 21 जनवरी से 30 जनवरी यानि किने 10 दिनों का यह महत्मपोने समय दोस्तों अब समय पूंड तहां आपके पक्ष मेहें वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिल साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाह में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुआरा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसनता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी चुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिशा में लगाएं के साथ किसी महत्पपून मुद्दे पर शकारत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए एप्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्योप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी हैं अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड़ धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुसियां महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बरतें कोई नकार अतमक बात आपसे संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम को कुछ टानले की भी प्रबरती रहेगी विध्यारती वर्ग अपनी पढ़ाय के प्रती जादा एकागर चित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वजए से बंते कामों में भी रुकावट आ सकती हैं अपनी नकार अत्मक कमियों को दूर करके आप भैतरीन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तों के साथ जादा गोमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का सद्य उप्योग करें दोस्तों साती साथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भैं हैं कैई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत्पपूर्ण उपलब्दी भी आपके हाथ से निकल सकती हैं थोड़ा सावधान रहें शेयर शट्टा आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महवानों के आगमन से कुछ महत्पूर्ण काम भी रुख सकते हैं इसलिए अपने काम काज के प्रती सजग रहें साती सात पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पढ़ाई कर रहें बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस सम्बंदित मामलों में चड़ चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताय भी प्राप्त होंगी कभी कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारतमक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तो बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तथा सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुर्त आएगी कामकाज के साथ साथ परिवार के सभी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व है किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पति-पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने करोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उतसब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पति-पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमांदार रहें वेवारी के संबंद मधुर रहेंगे परंतु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परेसानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कौन से समय पूरता आपके पक्ष में हैं आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नोकरी पेशा लोगों को भी अपना काम को सलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकार अत्मक परणाम हासिल होंगे शैयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें जिस कार्रों को आप शहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा इसलिए अपने कार्रे के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवशक्ता है नोकरी पेशा व्यक्ति अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कार्य छेत्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मे वेकार की मान हानी के भी योग बन रहे हैं कुछ ने वेवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे पेपर वर्क करते समय बहुती आपको साबधानी बरतनी की आवशक्ता है जरासी भी नापरवाही नुकसान दायक साबित हो सकती है इस समय कार्रे के गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवशक है प्रॉपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी तथा वेपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्षय को ट्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिले कार्य चित्र में धन टापती के लिए किये गए नए अनुबंध विख्षित होंगे तथा नए योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबभी व्यक्तियों की सला अवश्य लें आपके ल भूजन महसूस होगी ला परवाही बिल्कुल भी आप ना करें और उचित इलाज लें साती साथ अत्यादिक काम की वजय से ठकान वे कमजोरी महसूस होगी शमय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक हैं साती साथ अपने खानपानबर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भूजन आप ना करें परेज करें सुपाच्य भूजन करें जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा साती साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें